नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं AjayBrahmatmaj। आज Sadak 2 का रिव्यू करूंगा मैं। Sadak 2 यह Disney Hotstar पर आ रही है और महेश भट्ट ने इसका निर्देशन किया है। उनकी बेटी आलिया भट्ट इस फिल्म की नायिका हैं। उनके साथ राय कपूर हैं हीरो उनके। साथ में बहुत सारे मशहूर कलाकार हैं, जीशु सेन गुप्ता हैं, मकरंद देशपांडे हैं, गुलशन ग्रोवर हैं, मोहन कपूर हैं, प्रियंका बोस हैं। इतने सारे सक्षम कलाकारों के साथ यह फिल्म आती है। लेकिन अफसोस की बात कि जिस उम्मीद के साथ हम यह फिल्म देखने बैठते हैं, क्योंकि भट्ट साहब लगभग 21 सालों के बाद निर्देशन में लौटे, वो भी अपनी बेटी की ख्वाहिश पूरी करने के लिए। इस फिल्म से उनकी बेटी आलिया की ख्वाहिश तो पूरी हो गई, लेकिन उनके प्रशंसक, भट्ट साहब के प्रशंसक और दर्शक बहुत ही निराश हुए होंगे और होंगे, इसलिए कि यह फिल्म उनकी पिछली फिल्म सड़क की तो बात छोड़िए, उनकी अन्य फिल्मों के मुकाबले भी खड़ी नहीं हो पाती है। हम सभी जानते हैं कि भट्ट साहब का एक मुकाम रहा है। उन्होंने सारांश, नाम, जख्म जैसी फिल्में दी हैं, लेकिन इस फिल्म में वे अपनी वापसी में 21 सालों के बाद जो लौटे हैं, वहाँ बहुत निराश करते हैं, उदास करते हैं। हम जैसे उनके प्रशंसक दर्शकों का, हम जैसे उनके प्रशंसक समीक्षकों का। हम देखते हैं कि पिछले समय में जब से उन्होंने निर्देशन की कुर्सी छोड़ी और मेंटोर की भूमिका में आ गए विशेष फिल्म्स में, उसके बाद भी उन्होंने युवा निर्देशकों के साथ, युवा लेखकों के साथ, नए कलाकारों के साथ ढेर सारी ऐसी फिल्में दी हैं जो देखने लायक हैं। लेकिन इस बार जब वे खुद निर्देशक की कुर्सी पर बैठे हैं तो कमान उनके हाथ से निकल गई है। लगता है ऐसा कि वो पकड़ उनकी ढीली हो गई है, लगाम वे संभाल नहीं पा रहे हैं निर्देशक की। अगर यह उनकी आखिरी फिल्म होगी तो कह सकते हैं कि ये उनकी ये विदा फिल्म अच्छी फिल्म नहीं मानी जाएगी। बेहतर होगा कि भट्ट साहब एक और फिल्म का निर्देशन करें और इसकी वजह से जो उनके नाम पर धब्बा लगा उसको दूर करें।
फिल्म की कहानी जैसा मैंने कहा कि सड़क से ली गई है, Sadak 2 है ये सीक्वल के तौर पे। वहाँ का किरदार रवि वर्मा जो संजय दत्त पिछली फिल्म में भी थे, यहाँ भी हैं, वे इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं और उसमें आलिया आकर जुड़ती हैं, जिन्होंने आर्या उर्फ मीसा की भूमिका निभाई है। पूजा भट्ट की तस्वीर है, पूजा भट्ट की आवाज़ है, पुरानी फिल्म से आती है, इस फिल्म में भी है, लेकिन उनका चेहरा कहीं दिखाई नहीं पड़ता है। उनकी प्रेजेंस है और शायद उसी की ज़रूरत थी स्क्रिप्ट के हिसाब से। स्क्रिप्ट जो पिछली फिल्म के तार लेके आगे बढ़ी है उसको ढंग से बुना नहीं जा सका है, वो तार बहुत महीन और कमज़ोर रह गई है। भट्ट साहब ने यह फिल्म सुहरिता सेन गुप्ता के साथ मिलकर लिखी और संवाद इसके भारद्वाज ने एक्स्ट्रा संवाद लिखे हैं, लेकिन न तो संवादों में कोई दम है, न दृश्य संरचना में भट्ट साहब की कारीगरी है। इस बार तो यह भी दिक्कत है कि इमोशन कोशेंट जो उनकी फिल्मों में हुआ करता है, जो मेलोड्रामा हुआ करता था, वह भी गायब है। बाप बेटी प्रेमी सबके रिलेशन के बीच वह आवेग जो उनकी फिल्मों की खूबी है वह नहीं दिखाई पड़ती है पर्दे पर। हाँ, गानों में वो आ गई है। गाने उनके इस बार भी मधुर हैं और कर्णप्रिय हैं, सुनने लायक हैं। खास करके जिन गायकों और संगीतकारों ने इसमें मेहनत की है, इस बार तो पाँच छः संगीतकार हैं और उतनी ही आवाज़ें हैं। उन गीतों में ज़रूर भाव है जो फिल्म की थीम को पकड़ पाता है थोड़ा सा, लेकिन संवादों में, दृश्यों में और बाकी प्रस्तुति में उसका घोर अभाव है, घनघोर अभाव है। फिल्म जैसा कि मैंने बताया कि रवि वर्मा की कहानी से शुरू होती है। रवि वर्मा रवि वर्मा की ज़िंदगी में आर्या आती है। आर्या जो ढोंगी बाबा को एक्सपोज करने के पीछे पड़ी है, उसे लगता है कि उसकी माँ की मौत में इस ढोंगी बाबा का हाथ है और उसकी मासी का हाथ है, नंदिनी मासी का।
इन सब के साथ वो बदला लेना चाहती है, उसके बदले की भावना से आवेशित है वो, और उसकी ख्वाहिश है कि 21 साल की जब वो हो तो कैलाश पहुँचे। उसके माँ ने वसीयत छोड़ी हुई है कि जब वो 21 साल की होगी तो देसाई कंपनी का सारा अधिकार उसे मिल जाएगा। टैक्सी बुक हो रखी है, लेकिन तब तक पता चलता है कि रवि वर्मा अपनी ज़िंदगी से थोड़ा फ्रस्ट्रेट होकर के अपनी पत्नी पूजा से मिलने के लिए बेताब है और उसे ऐसा लगता है कि अगर वह मौत स्वीकार कर ले, आत्महत्या कर ले, तो जल्दी से जल्दी अपनी पत्नी से मिल सकता है। बात बढ़ती है आगे और तभी ज़िंदगी में उसके आर्या आ जाती हैं और उसको ये इल्हाम होता है कि नहीं, आर्या को मुझे लेके कैलाश तक जाना है। बीच में ड्रामा होता है, रॉय कपूर आ जाते हैं जो विशाल की भूमिका में हैं, जिनका असली नाम मुन्ना है, जो बदल के आए हैं ढोंगी बाबा की तरफ से आर्या को ख़त्म करने के उद्देश्य से, लेकिन वे उसके प्यार में पड़ जाते हैं और फिर वे अपनी भूमिका बदल लेते हैं। आर्या के संरक्षक बन जाते हैं, रक्षक बन जाते हैं, प्रेमी तो हैं ही। कहानी आगे बढ़ती है और कई सारे मोड़ों से गुजरती है जहाँ पे साजिशें पता चलती हैं। आर्या को शक है अपनी मासी पर कि उन्होंने उसकी माँ की हत्या करवाई और बाद में स्टेप मदर बन गई। उसे अपने पिता पर कोई डाउट नहीं है, लेकिन जब फिल्म आगे बढ़ती है तो कहानी जिस ढंग से पलटती है और नए भेद खोलती है, उससे वह चौंकती है और फिर तय करती है कि अब उसे सभी से बदला लेना है, ढोंगी बाबा से तो लेना ही है। और इसमें रवि वर्मा उसके मददगार होते हैं और साथ में विशाल भी आता है। इस कोशिश में उनको मुश्किलें भी आती हैं, सामने से एक मुसीबत के तौर पर ये सारे लोग टकराते रहते हैं, लेकिन अंततः जैसा कि होता है ऐसी फिल्मों में, आखिरकार उसकी विजय होती है। लेकिन इस कहानी में जो बुना गया है, भट्ट साहब ने सुहृता के साथ जो तैयार किया है, उसमें इस बार ना तो उनकी पुरानी खासियत है जहां इमोशन और मेलोड्रामा हुआ करता था, इस बार वह भी पक्ष कमज़ोर है। हालांकि उनके पास उम्दा अभिनेता हैं, जीशु सेनगुप्ता हैं, प्रियंका बोस हैं, इसके अलावा खुद संजय दत्त हैं, आलिया भट्ट हैं, रॉय कपूर हैं, मोहन कपूर हैं। लेकिन ये सब मिलकर भी फिल्म का जो कथ्य है उसको सही तरीके से सामने नहीं ले आ पाते हैं, इसलिए कि पटकथा कमज़ोर है, संवाद कमज़ोर है। अब सोचिए आज की फिल्म में भी संवाद में अगर सुनाई पड़े कि जो बादल गरजते हैं वे बरसते नहीं, तो बरबस हंसी छूट जाती है। थोड़ी कल्पना भी नहीं है, आज की भाषा नहीं है। और इस फिल्म को देखते हुए साफ पता चलता है कि पुराने निर्देशक के सोचने और सीन क्रिएट करने का तरीका सब पुराना है, जो 20 साल पहले का है, 25 साल पहले का है। उस समय वह उसमें नवीनता थी, लेकिन अब वो नवीनता नहीं रह गई है। तो समय के साथ भट्ट साहब हो सकता है दूसरे निर्देशकों के साथ संभाल लेते थे, लेकिन यहाँ जब खुद का निर्देशन करना था उनको, खुद के निर्देशक बने हुए थे, तब सब कुछ असफल साबित होता है। सचमुच यह फिल्म हम जैसे प्रशंसकों के लिए भी, हम जैसे समीक्षकों को भी निराश करती है, क्योंकि भट्ट साहब के बारे में हम जानते हैं कि उन्होंने कैसी फिल्में दी हैं और उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, कैसी आवाज़ रही है उनकी। लेकिन यह फिल्म चूचू का मुरब्बा बनकर रह जाती है, ना तो कुछ कह पाती है, ना कुछ दिखा पाती है, ना कुछ बता पाती है। और समकालीन पीढ़ी की उम्दा अभिनेत्री आलिया भट्ट के साथ भी न्याय नहीं कर पाती है, क्योंकि उसके किरदार में वो परतें नहीं हैं, किरदार बिल्कुल एक आयामी है और अनएक्सप्रेसिव रह जाता है। कलाकारों में जब ऐसी फिल्म बन जाती है तो जो कलाकारों का थोड़ा बहुत योगदान भी होता है उस पर ध्यान नहीं जाता। हालांकि संजय दत्त ने काफ़ी मेहनत की है, संजय दत्त की अपनी एक प्रेजेंस है। जीशु सेन गुप्ता ने भी काफ़ी अच्छा काम किया है। प्रियंका बोस को जो भूमिका मिली थी उसको उन्होंने अच्छी तरह निभाया है। लेकिन वही बात, लेखन निर्देशन इतना कमज़ोर है कि यह फिल्म कहीं से भी प्रभावित नहीं कर पाती है। इस फिल्म को लेके जो भी हो हल्ला था वो अपनी जगह, लेकिन हमारी इच्छा इसलिए इस फिल्म को देखने की थी कि बाप बेटी की जोड़ी आ रही थी फिल्म में, महेश भट्ट और आलिया भट्ट आ रहे थे, बड़ी उम्मीदें थी, सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। जी हाँ, आप देख रहे हैं CineMahaul और ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपडेट के लिए घंटी बजा दें। शुक्रिया, मेहरबानी।